Hello, welcome to my YouTube channel Her Way Of Living. आज के रिव्यू में आपके साथ शेयर करूंगी फोम वाली bra के बारे में, जो कि मैंने चेज़अप से परचेज़ की है। ये इम्पोर्टेड foam bra है। चेज़अप की she shop पे बहुत ज़्यादा वैरायटी अवेलेबल है, आपको वहाँ से हर तरह की जो है वो bra मिल जाती है। अगर आप नेट की bra पहनते हैं, कॉटन की bra पहनते हैं, जर्सी की या फोम वाली bra पहनते हैं तो आपको वहाँ हर तरह की bra हर प्राइस रेंज में मिल जाती है। ये जो इम्पोर्टेड foam bra है ये बहुत ही खूबसूरत है और इसका पिंक कलर बहुत फंकी है। मेक श्योर कि आप जब भी bra परचेज़ करें तो आपको आपका एग्जैक्ट साइज़ जो है वो पता होना चाहिए। अगर आपको आपके ब्रेस्ट का एग्जैक्ट साइज़ मालूम नहीं है तो यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस हैं, आप देखते हुए अपनी जो है bra का साइज़ और कप साइज़ जो है वो मेज़र कर सकते हैं। हमेशा जो है वो सही साइज़ पहने तो आपके ब्रेस्ट जो हैं वो सही नज़र आते हैं, अदरवाइज़ लटके और ढीले नज़र आते हैं जो कि बहुत बुरे लगते हैं। सो ये जो bra है ना बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, फोम वाली bra है। अगर आपके ब्रेस्ट जो हैं वो छोटे हैं तो आप फोम वाली bra पहन सकते हैं, या अगर आपको सैगिंग ऑफ ब्रेस्ट का मसला है तो भी आप जो है ये bra पहन सकते हैं। इसके जो प्राइस है वो थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ है। चेज़अप पे हर प्राइस रेंज की जो है bra अवेलेबल है, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि चेज़अप की she shop पे जो है एक्सपेंसिव ब्राज़ हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत bra है, इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी है और इसके जो स्ट्रैप्स हैं ना वो डिटैच हो जाते हैं। सपोज़ अगर आप किसी भी ड्रेस से जो है स्ट्रैप्स नज़र आते हैं तो आप जो है इसके स्ट्रैप्स को डिटैच कर सकते हैं। इस bra की होल्ड बहुत अच्छी है। मेक श्योर कि आप जब भी bra जो है वो परचेज़ करें अपने एग्जैक्ट साइज़ से करेंगे तो आपके ब्रेस्ट बहुत अच्छे दिखेंगे और आपके कपड़े पहने हुए बहुत खूबसूरत दिखाई देंगे। और bra को ना हमेशा हैंड वॉश करवाएं, कभी भी मशीन में मत वॉश करवाएं। इस तरह जो bra है वो ख़राब हो जाती है और उसके जो हुक्स हैं वो भी ख़राब हो जाते हैं। आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं कि बहुत खूबसूरत है। कप्स की दोनों साइज़ पे लेस लगी हुई है और सेंटर में जो है वो है। कप्स के नीचे जो है वायर है जिसकी वजह से ब्रेस्ट जो है अपनी जगह पर रहते हैं और शेप में रहते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके ब्रेस्ट जो है वो शेप में नहीं है और शर्ट पहनी हुई खूबसूरत नहीं दिखाई देती है तो आप फोम वाली bra जो है वो पहन सकते हैं, क्योंकि इसमें वायर होती है तो और थोड़ा सा ये padded bra है तो आपके ब्रेस्ट जो है बहुत खूबसूरत दिखाई देते हैं। थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ है, ये बहुत ज़्यादा रीज़नेबल है। हुक्स आप देख सकते हैं, आप अपने जो है साइज़ के लिहाज से एडजस्ट कर सकते हैं। ये स्ट्रेचेबल है, फिनिशिंग ओवरऑल बहुत ज़बरदस्त है। हर साइज़ की bra जो है वो वहाँ पर मौजूद है। आपने अपना एग्जैक्ट साइज़ जो है वो मेज़र करके जो है इस bra को परचेज़ करना है। हुक्स अच्छी हैं, ओवरऑल फिनिशिंग भी अच्छी है। समटाइम कुछ थ्रेड रह जाता है तो वो आप काट लिया करें। पहनी हुई ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। हर कलर में इसमें जो है bra अवेलेबल है।
इनर साइड भी इसकी बहुत ज़्यादा स्मूथ है कप की। फॉर्म बहुत ज़्यादा लाइट है और बहुत सॉफ्ट है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है और ये bra चुभने वाली नहीं है। स्टफ़ इसका अच्छा है, फैब्रिक भी अच्छा है जो इसमें लगा हुआ है। इन साइड जो है वो टैग है जिस पे इसका जो है वो साइज़ मेंशनड है। इंस्ट्रक्शंस भी गिवन है कि आपने इसको ब्लीच नहीं करना और मशीन में कभी भी अपनी bra को, undergarments को वॉश ना किया करें। थोड़ा सा डिटोल डाल के जो है डिप कर दिया करें और सर्फ डाल के देन उसको जो है वो हाथ से धोकर जो है ड्राई कर लिया करें। इस तरह आपके जो undergarments हैं वो ख़राब नहीं होते हैं और जरासीम से पाक रहते हैं। सफाई जो है वो निस्फ़ ईमान है, सो सफाई का ख़ास ख्याल रखा करें। और undergarments का ना एक ऑर्गेनाइज़र भी मिलता है, आप वो भी परचेज़ कर सकते हैं जिसमें आप अपनी bra और अंडरवियर्स रख सकते हैं, जिससे आपकी bra और अंडरवियर ख़राब नहीं होते हैं। इसका bra का कलर नहीं उतरता, इसको आपने हैंड वॉश ही करना है। इसमें ना बहुत खूबसूरत से फंकी से कलर थे जो पहने हुए बहुत खूबसूरत से लगते हैं। सो अगर आपने अभी तक चेज़अप का विज़िट नहीं किया तो आप लाजमी चेज़अप को विज़िट करें। उसकी शी शॉप पे बहुत सारी अच्छी वैरायटी की जो bra है वो मौजूद है। आप देख सकते हो कि इसके स्ट्रैप्स जो हैं वो डिटैच हो जाते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है कि अगर आपके किसी ड्रेसेस पे जो है आपको लगे कि स्ट्रैप्स नज़र आ रहे हैं तो आप जो है इसके जो स्ट्रैप्स को रिमूव कर सकते हैं, फिर भी फिटिंग बहुत अच्छी आती है इसकी। होप्स हो कि आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को लास्ट में हिट कर लें ताकि आपको हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ओवरऑल ना इसका लुक बहुत अच्छा है और पहनी हुई भी बहुत अच्छी लगती है, फिनिशिंग बहुत अच्छी है, होल्ड बहुत अच्छा है और प्राइस भी जो है बहुत ज़्यादा रीज़नेबल है।
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.